हाल ही मैं नासा के जेम्स बेब स्पेस टेलिस्कोप ने स्पेस एक्स्प्लोरेशन के शेत्र में एक और नया किर्तिमन रचा है वो पल जिसका हम सब को और पूरी साइन्टिफिक कॉम्यूनिटी को इंतजार था फाइनली वो आ चुका है जिहां हम बात कर रहे हैं जेम्स बेब स्पेस टेलिस्कोप द्वारा ली गई फर्स्ट इमेज की ये इमेज जेड़ोलेस्टी की अब तक की ली गई सबसे क्लियर और बेहद प्रिसाइजली प्रोसेस्ट इमेज है और आज के इस एपिसोड में हम इसी इमेज को नजदीक से देखने वाले हैं साथी बात करेंगे जेड़ोलेस्टी के काम करने के तरीके और इसकी काबलेतों के बारे में इनी सब बातों को जानने के लिए आये चलते हैं धर्ती से डेर्ड मिलियन किलोमीटर दूर लेगरांज पॉइंट टू पर जहां और्बिट कर रहा है हमारा ये सितारा बीते साल 25 दिसंबर की तारीख को धर्ती से उड़ान भरने के बाद कुल डेर्ड मिलियन किलोमीटर का सफर तैकर हमारा ये योद्धा अंतरिक्ष में मौजूद लेगरांज पॉइंट पर पहुँचा था जिसके बाद इसने बहुत से मेनुवर्स और ट्राइल्स को कैरी आउट किया और आज वो पल आ चुका है जिसका हम सभी को बेसबरी से इंतजार था फाइनली अपने लॉँच के करीब तीन महीनों बाद JWST ने अपनी पहली स्टेलर इमेज को कैप्चर करके भेज दिया है यहां स्टेलर इमेज का मतलब है एक स्टार यानि की सितारे की तस्वीर बात करेगर इस इमेज से जुड़ी एहम डिटेल्स पर तो टेक्निकली तो वेब टेलिसकोप ने अपनी पहली इमेज दो फरवरी संद 2022 को ही कैप्चर कर ली थी मगर उस तस्वीर में दिख रहे ऑबजेक्ट्स बेहत बलर्ड और अनफोकस्ड पोजीशन में थे जिस कारण उसे वेब की पहली इमेज न मानते हुए महज एक ओपरेशनल टेस्ट के तोर पर ही लिया गया यानि कि उस तस्वीर को जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप के मिरर्स की सही फोकसिंग जाचने की कड़ी मान लिया गया था मगर हाल ही में रिलीज हुई ये इमेज प्रैक्टिकली जे डवलेश्टी दोरा ली गई पहली इमेज है इस इमेज में एक स्टार और उससे आ रही रोशनी के हर एक कत्रे को साफ तोर पर देखा जा सकता है यहां तक की नासा का ये तक कहना है कि वेब टेलिसकोप के मिरर्स ने उम्मीद से कई गुणा ज़ादा बहतर परफॉर्म किया और ना केवल बेहद कारगर धंसे लाइट रेज को कैप्चर किया बलकि उसकी इनिशिल प्रोसेसिंग के काम को भी बखूबी धंसे अंजाम दिया सच कहें तो लॉंच के बाद नासा और ना केवल नासा बलकि पूरी की पूरी साइन्टिफिक कम्यूनिटी इस पल का इंतजार कर रही थी कहीं न कहीं इस पल से पहले टीम जेड़ोलोस्टी के इंजिनिर्स की नर्वसनेस साफ साफ नजर आई जोकि इस सफलता से पहले नासा को हबल टेलिसकोप के वक्त भी एक भारी नाकामी का सामना करना पड़ा था जी हां हम बात कर रहे हैं हबल के जाइरोस्कोपिक फेलियर की जब केवल एक basic से mechanical sensor के काम ना करने से सालों का ये project बिलकुल खत्म होने की कगार पर आ गया था अगर आप इस घटना के बारे में और अधिक details में जानना चाहते हैं तो हमें नीचे comment section में बता सकते हैं हम जल्दी आपके लिए इस पर भी एक documentary ले आएंगे मगर फिलहाल आएए वापस रोख करते हैं वेब telescope की इस astonishing first image का वेल भले ही आज हम इस image को अपनी screen पर आसानी से देख पा रहे हैं मगर इसे हासिल करना वेग्यानिकों और खुद James Webb Space Telescope के लिए इतना भी easy नहीं था इस पूरे सफर को जानने के लिए हमें चलना होगा आज की तारीक से पूरे दो महीनों पहले दो फरवरी की रोज जब James Webb Space Telescope के सुनहरे mirrors से light के कुछ photons आकर टकराए थे ये photons ना जाने कितनी ही light years की दूरी से सफर करते हुए Webb Telescope की ओर बढ़ रहे थे वास्तों में रोशनी की ये किरने धरती से 2000 light years दूर मौझूद 2 mass J15774042 प्लस 6551277 नामी तारे से आ रही थी इसे खोजा Webb Telescope में ही लगे एक sensor NIR Cam यानि की Near Infrared Camera ने जो की exclusively Webb Telescope में मौझूद एक Infrared Sensitive Device है जिसकी मदद से वैग्यानिकों को स्टार लाइट के बारे में मालूम पड़ा शायद आप ये बात ना जानते हों कि जब किसी तारे से निकले photon particles ट्रेवल करना शुरू करते हैं तो initially तो वो अपने ही original state में बने रहते हैं और एक visible light ray की तरह स्पेस के वैक्यू में ट्रेवल करते हैं मगर जब वो rays अपने तारे से ट्रेवल करते करते काफी दूर आ पहुँचती है तो वो stretch होने लगती है जिस कारण वो spectrum में खिसकर left direction में मौझूद infrared blocks में enter कर जाती है आसान भाशा में जब स्पेस में light बहुँच ज़्यादा ट्रेवल करती है तो वो infrared rays में convert हो जाती है जिससे उसका optical प्रभाव को बिलकुल ही खत्म हो जाता है मगर उसका wave impact बना रहता है और कुछ ऐसे ही ये infrared rays जब वैब के mirror से टकराई होगी तो इन से star की composition का visible data तयार हुआ होगा और अगर complexity से बाहर निकल कर आसान और normal language में बात करें तो James Webb Space Telescope के अपनी position L2 Lagrange Point पर पहुँचते ही NASA ने अपने plan पर काम करना शुरू कर दिया था जिसके अंतरगर्थ शुरूआती तीन महीनों में धेरों test images को capture और align किया गया इन सभी trial observations का मकसद टेलिस्कोप को उसके काम की पहचान कराना और साथी अंतरिक्ष की कसोटी पर उतार कर उसकी काबलियतों को जाचना था जैसे कि हमने आपको पहले बताया इस दोरान धेरों images को capture और process किया गया और इस net practice के बाद finally web ने इस तारे की high definition और detailed colored image को बना कर तयार किया जैसे कि आप सभी पहले ही जानते हैं James Webb Space Telescope के mirrors 18 different mirror segments में बटे हुए हैं और यही 18 different mirror segments जब light rays को capture करते हैं तो 18 अलग-लग optical draft तयार होती हैं जैने बाद में NASA के वैग्यानिकों की एक team साथ में merge कर final processed image को तयार करती है यह ठीक वैसा ही है जैसे हमारी दो आँखें जिनका dual frame vision हमारे दिमाग real time में process कर एक unified और frameless view देता है ऐसे ही इसी fundamental engineering के आधार पर यह telescope भी काम करता है और हमारी इस image को भी कुछ इसी ढंक से gather किये गए data के merger के बाद तयार किया गया है आई अब जानते हैं कि आखिर James Webb Space Telescope काम कैसे करता है किस तरह यह किसी भी स्टारिया दूर दराज में बसी galaxy पर focus करके उसकी बेहद detailed और high definition cosmos image तयार करता है वैल Space Engineer एक इंतहाई complex और पेचिदा topic है किसी भी spacecraft के working capital को समझने में कई महीनों तक का वक्त लग सकता है फिर भी आईए इसे बेहद simplified ढंक से समझने की कोशिश करते हैं फर्ज किजिए कि आज हमें JWST की मदद से किसी 1000 light years दूर मौजूद सितारे की images चाहिए ऐसे में सबसे पहले हमें Maryland स्थित Goddard Space Flight Center जो की James Webb Space Telescope का Mission Control Center भी है वहाँ से इस telescope को alignment के लिए command send करनी होगी जिसके बाद वो signals JWST तक पहुँचेंगे जने कुछ मेंटों में decode कर Webb Space Telescope हरकत में आ जाएगा और अपने भीतर लगे thrusters, avomotors की मदद से अपनी position में change लाएगा एक बार जैसे ही James Webb Space Telescope के mirrors उस और तन जाएगे तो ये अपने भीतर लगे gyroscopic और position oriented sensors की मदद से अपनी same position को काहिम रखेगा जिसके बाद शुरुआत होगी असली imaging प्रक्रिया की इसके अंतरगर्त अगर उस object से infrared radiation emit हो रहा होगा तो पहले JWST में लगे IR cams उस radiation का follow up लेंगे जिसके बाद सामने आई infrared pattern के according ये telescope अपने आपको और भी जदा precisely position कर पाईगा और finally इसी moment पर photons और अने radiation को JWST के mirrors capture करेंगे जिसके बाद light rays travel करते हुए इसके sensors तक पहुँचेंगी जहां पहुँचने के बाद वो सारा optical data actual images में convert होगा जैसी के अब जानते ही हैं कि इस telescope में लगे 18 different mirror segments अलग light prospects को capture करेंगे यानि at the same time हमारे पास एक ही object के 18 frames या कहें की copies मौजुद होती हैं जिने combine करने पर हमें कुछ ऐसी final image हासिल होती है 16 March को जारी की गई image भी कुछ इसी ढंक से ली और process भी की गई होगी इनफेक्ट फिलहल researchers और वैग्यानिकों की टीम इस newly captured image को study करने में जूटी हुई है ऐसे में आप इस पर क्या सोचते हैं क्या ये image हमें ब्रहमांड के नई राजों से अवगत करवाईगी या फिर महज NASA के space archive का हिस्सा बन कर रह जाईगी दोस्तो आप अपनी राय हमें comment section में शेर करना न भूलें दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे like और दोस्तों में शेर करना भी बिलकुल न भूलें साथी चैनल को subscribe करके bell notification और जरूर कर लें दोस्तों मिलते हैं ऐसे एक नए informative वीडियो के साथ तब तक के लिए stay curious, be happy, नमशकार